हेलो दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल चलो लर्न करते हैं मैं और मेरा नाम है मनिशा तो आज हम बात करेंगे लाइन के टैप्स की तो उसमें आज आता है पैरलर लाइन्स, intersecting lines perpendicular lines और concurrent lines मैंने आपको पहले कहा था कि मैं इस पर वीडियो ज़रूर बनाऊंगी तो उमीद आप लोग को वीडियो पसंद आएगा तो फिर चलिए स्टार्ट करते हैं parallel lines है एक line हो गया हमारा हो गया intersect नहीं कर रहें इंट्रसेक्ट करने का मतलब होता है एक दूसरी को काट ना ओके यह इंट्रसेक्ट नहीं कर रहे हैं तो इसका मिंस यह the lines do not intersect are known as parallel line यह LM क्या हों गया parallel line के लाइब इस तरह से लिख सकते हैं यह दिखिए एल पैडलर म इस तरह से हम लिख सकते तो यह हमारे चाह कहला गए पैडलर लाइन कर लाएं यह हमारे पैडलर लाइन कि बात करते हैं जैसे यह हमने ले लिया और यह है M और यह यह जो पॉइंट है वो है O OK तो हम कह सकते हैं कि two line जो है वो L और M intersect कर रहें किस पर point O पर OK तो O हमारा क्या हो जाएगा point of intersection ठीकिए O हमारा क्या कहलाएगा point of intersection और यह intersecting line हो जाएगा तो हम कह सकते हैं कि if the two lines intersect at the point O and this point O is called the point of intersection of the given lines L and M okay O हमारा हो जाएगा क्या intersection okay O हमारा हो जाएगा point of intersection और यह lines कह लाएंगे intersecting lines तो इन दोने में जो point common जो point हो वो क्या हो गया O हो गया इस line में भी देखिए O point है और इस line में भी देखिए O point है तो O point दोनों में common है जब कि parallel line में point common नहीं होता है और नहीं एक दूसरे को intersect करते हैं जब दो line एक दूसरे को इस तरह intersect करें इस तरह से intersect करें चलिए L मान लिया और यह M मान लिया वह दो पुरह जब एक दुसरे को इस तरह इंटरसेक्ट करें कि राइट एंगल बने यानि 90 डिग्री का एंगल बने थी के तो वह हमारा प्रपेंडिक्वीलर लाइन कहलाता है यह अब बात करते हैं कन करंट लाइन की को राइन क्या होते हैं तो जब एक लाइन पर टीक है 3 ठीक है टू लाइन त्री लाइन चलिए इसे लिख देते हैं एल एम एन ठीक है वन लाइन यह वन लाइन टू लाइन अभी एक लाइन और ले लिया चलिए इसे मान लेते हैं पी और यह है ओ ठीक है तो जब ही से ज्यादा जब लाइन एक दूसरे को काड़ते हैं इंटर्सेक्ट करते हैं ठीक है ओपर ओपर या किसी भी पॉइंट पर एक ही पॉइंट पर तो उससे हम कहते हैं concurrent lines ठीक है तो जब three lines या फिर three से ज्यादा lines जब एक दूसरे को intersect करते हैं एक ही point पर तो उसे हम कहते हैं concurrent lines if all the lines pass through the same point oh yeah कोई भी नाम हो सकता है point का P Q कुछ भी आप रख सकते हैं if all the lines pass through the same point and this point is called the point of concurrence okay c-o-n-c-u-r-r-e-n-c-e point of concurrence of the given lines तो यह point क्या हो जागा concurrence point कहलाएगा okay in lines का okay और यह सभी जो lines कहलाएंगे वह concurrent lines हो जाएंगे अब अगर एक और line हमारा आ जाएं इसमें okay और यह है Q तो क्या Q तो क्या Q concurrent lines होगा no Q is not concurrent with them okay so line P M and L are concurrent lines but Q is not concurrent with them okay तो यह अलग हो जाएगा इनसे उके फ्रेंड्स तो उमीद है आप लोग समझ गए होँगे इन लाइन्स के बारे में क्या होते हैं Intersecting Lines, Parallel Lines, Perpendicular Lines, Concurrent Lines तो उमीद है आप लोग इस वीडio पसंद आए होगा पसंद आया होगा तो प्लीस वीडियो को लाइक जरूर करिएगा और सब्सक्राइब भी कर दीजेगा चैनल को सब्सक्राइब का बटन रेट कलर में है जिसे आपको प्रेस करना है और फिर बेल बटन भी प्रेस कर दीजेगा जिसे में जो भी वीडियो डालो वो आप लोगों तक तुरंट पहुँचे और फिर थेंक यू थेंक यू पर वाचिंग